Diwali story in Hindi for kids. यहाँ पढ़े दीपावली के शुभ अवसर पर दिवाली की प्रेरणादायक कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। इस साल दिवाली का त्योहार 31 अक्टूबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। माँ Rakesh Kumar UP 40 YouTube channel. Home articles in Hindi school life event Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for kids. यहाँ पढ़े दीपावली के शुभ अवसर पर दिवाली की प्रेरणादायक कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। इस साल दिवाली का त्योहार 31 अक्टूबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। गरिमा झा बाई गरिमा झा, अक्टूबर 29 2024, नौ बज के छत्तीस मिनट भारतीय मानक समय। Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for students and kids. रोशनी का त्योहार दिवाली भारत का प्रमुख त्योहार है। ये भारत में सबसे ज़्यादा मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। दीपावली को दीपों का त्योहार भी कहा जाता है क्योंकि इसे घरों में दीपकों के साथ मनाया जाता है। दिवाली खुशियों और उत्साह का पर्व है। दिवाली परिवारों, दोस्तों और समुदायों को करीब लाती है। ये त्योहार हिंदू कैलेंडर के कार्तिक मास के अमावस्या दिन को मनाया जाता है और अक्टूबर से नवंबर के बीच आता है। दीपावली के पावन अवसर पर लोग धन, सुख और शांति की कामना करते हैं। कई भारतीय संस्कृतियों के लिए दिवाली का त्योहार ही नए साल की शुरुआत का प्रतीक है। दिवाली बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है क्योंकि इसी दिन भगवान राम रावण को हराने के बाद चौदह साल का वनवास पूरा कर अयोध्या वापस लौटे थे। इस दिन अयोध्यावासियों ने अपने श्री राम के लौटने की खुशी में अपने घरों और पूरे शहर को दियों से सजाया था। Home articles in Hindi school life event Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for kids. यहाँ पढ़े दीपावली के शुभ अवसर पर दिवाली की प्रेरणादायक कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। इस साल दिवाली का त्योहार 31 अक्टूबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। गरिमा झा बाई गरिमा झा, अक्टूबर 29 2024, नौ बज के छत्तीस मिनट भारतीय मानक समय। Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story for kids in Hindi Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for students and kids. रोशनी का त्योहार दिवाली भारत का प्रमुख त्योहार है। ये भारत में सबसे ज़्यादा मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। दीपावली को दीपों का त्योहार भी कहा जाता है क्योंकि इसे घरों में दीपकों के साथ मनाया जाता है।
दिवाली खुशियों और उत्साह का पर्व है। दिवाली परिवारों, दोस्तों और समुदायों को करीब लाती है। ये त्योहार हिंदू कैलेंडर के कार्तिक मास के अमावस्या दिन को मनाया जाता है और अक्टूबर से नवंबर के बीच आता है। दीपावली के पावन अवसर पर लोग धन, सुख और शांति की कामना करते हैं। कई भारतीय संस्कृतियों के लिए दिवाली का त्योहार ही नए साल की शुरुआत का प्रतीक है। दिवाली बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है क्योंकि इसी दिन भगवान राम रावण को हराने के बाद चौदह साल का वनवास पूरा कर अयोध्या वापस लौटे थे। इस दिन अयोध्यावासियों ने अपने श्री राम के लौटने की खुशी में अपने घरों और पूरे शहर को दियों से सजाया था। एडवर्टिजमेंट ऑल्सो रेड ऐसे इन दिवाली इन हिंदी। दिवाली पर लोग अपने घरों को साफ करते हैं, फूलों से सजाते हैं, रंगोली बनाते हैं, दिए जलाते हैं और पूरे घर को रोशनी से भर देते हैं। दिवाली की रात देवी लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। दीपावली के अवसर पर विद्यालयों में तरह तरह की प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। यहाँ हमने दीपावली की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए प्रदान की है, जिसे आप विद्यालयों में सुना सकते हैं। ये प्रेरणादायक कहानी माता पिता और शिक्षक भी बच्चों को सुना सकते हैं। दिवाली क्यों मनाते हैं, इसके पीछे क्या कहानी है, दिए जलाने से लेकर उपहारों के आदान प्रदान का महत्व क्या है, इन सवालों का जवाब बताए बच्चों को दिवाली की कहानी में। Home articles in Hindi, school life, event, Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for kids. यहाँ पढ़े दीपावली के शुभ अवसर पर दिवाली की प्रेरणादायक कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। इस साल दिवाली का त्योहार इकतीस अक्टूबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। गरिमा झा बाई गरिमा झा, अक्टूबर उनतीस दो हज़ार चौबीस, नौ बज के छत्तीस मिनट भारतीय मानक समय। Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for students and kids. रोशनी का त्योहार दिवाली भारत का प्रमुख त्योहार है। ये भारत में सबसे ज़्यादा मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। दीपावली को दीपों का त्योहार भी कहा जाता है क्योंकि इसे घरों में दीपकों के साथ मनाया जाता है। दिवाली खुशियों और उत्साह का पर्व है। दिवाली परिवारों, दोस्तों और समुदायों को करीब लाती है। ये त्योहार हिंदू कैलेंडर के कार्तिक मास के अमावस्या दिन को मनाया जाता है और अक्टूबर से नवंबर के बीच आता है। दीपावली के पावन अवसर पर लोग धन, सुख और शांति की कामना करते हैं। कई भारतीय संस्कृतियों के लिए दिवाली का त्योहार ही नए साल की शुरुआत का प्रतीक है। दिवाली बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है क्योंकि इसी दिन भगवान राम रावण को हराने के बाद चौदह साल का वनवास पूरा कर अयोध्या वापस लौटे थे। इस दिन अयोध्यावासियों ने अपने श्री राम के लौटने की खुशी में अपने घरों और पूरे शहर को दियों से सजाया था।
Also read essay in Diwali in Hindi. Advertisement. Diwali पर लोग अपने घरों को साफ करते हैं, फूलों से सजाते हैं, रंगोली बनाते हैं, दिए जलाते हैं और पूरे घर को रोशनी से भर देते हैं। दिवाली की रात देवी लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। दीपावली के अवसर पर विद्यालयों में तरह तरह की प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। यहाँ हमने दीपावली की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए प्रदान की है, जिसे आप विद्यालयों में सुना सकते हैं। ये प्रेरणादायक कहानी माता पिता और शिक्षक भी बच्चों को सुना सकते हैं। दिवाली क्यों मनाते हैं, इसके पीछे क्या कहानी है, दिए जलाने से लेकर उपहारों के आदान प्रदान का महत्व क्या है, इन सवालों का जवाब बताए बच्चों को दिवाली की कहानी में। Learn English related stories. Lal Bahadur Shastri essay in Hindi. Lal Bahadur Shastri पर निबंध हिंदी में। Gandhi Jayanti speech in Hindi for school students. Gandhi Jayanti पर भाषण 2024। गांधी जयंती पर नारे। Gandhi Jayanti slogans 2024 for school students. Advertisement. Next, Diwali story in Hindi for kids. Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। दिवाली का त्योहार। दिवाली एक हिंदू त्योहार है जिसे बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाया जाता है। दीपावली पाँच दिवसीय त्योहार है। दिवाली त्योहार के दौरान घरों को साफ किया जाता है और घर के हर कोने को दीपक, फूलों और रंगीन रंगोलियों से सजाया जाता है। लोग उपहारों का आदान प्रदान करते हैं और नए कपड़े पहनते हैं। दिवाली की रात यानी इस पूरे त्योहार के मुख्य शाम को लोग धन और समृद्धि के देवी देवता लक्ष्मी मान और भगवान गणेश की विशेष पूजा करते हैं। लोग घरों में रंगीन मिट्टी के दिए जलाते हैं, जो प्रकाश और आशा की विजय का संदेश देते हैं। दीपावली सिर्फ रोशनी का नहीं बल्कि आपसी प्रेम का त्योहार भी है। ये परिवारों को एक साथ लाती है, खुशियां फैलाती है। दीपावली मनाने के पीछे कई कथन हैं। महाकाव्य रामायण के अनुसार रावण को हराने के बाद भगवान राम के अयोध्या लौटने के उपलक्ष्य में दिवाली मनाई जाती है। श्री राम को चौदह साल के लिए अयोध्या से उनके पिता राजा दशरथ द्वारा वनवास दिया गया था। उनकी पत्नी माता सीता और भाई लक्ष्मण भी साथ थे। तीनों ने चौदह साल जंगलों में भटकते हुए विभिन्न चुनौतियों का सामना किया। वनवास के दौरान लंका के राजा रावण ने माता सीता का अपहरण कर लिया था। एक दिन जब माता सीता कुटिया में अकेली थी तब रावण ने संत का रूप धारण करके छल से उनका अपहरण कर लिया। दिव्य पक्षी जटायु बहादुरी से रावण से लड़ने की कोशिश करता है, लेकिन रावण माता सीता को समुद्र पार करके अपने राज्य लंका में ले जाता है। राम वानरों के राजा सुग्रीव और सेनापति हनुमान की मदद से लंका तक पहुंचने के लिए समुद्र पर पत्थरों का एक पुल बनाते हैं। पत्थरों को उछाल का वरदान प्राप्त है, इसलिए वे डूबते नहीं हैं।
एक लंबी लड़ाई के बाद राम ने रावण को हराया और माता सीता को बचाया। जब उनका वनवास समाप्त हुआ, राम, सीता और लक्ष्मण अपने राज्य अयोध्या लौट आए। अयोध्या के लोगों ने उनके स्वागत के लिए दिए जलाए और अपने घरों को सजाया। भगवान राम की अयोध्या वापसी अच्छाई की जीत का प्रतीक है, इसीलिए हम रोशनी का त्योहार दिवाली मनाते हैं। ये बुराई पर अच्छाई और अंधकार पर प्रकाश की जीत का प्रतीक है। महाभारत में दिवाली दीपावली मनाने के पीछे एक कथन महाभारत से जुड़ा हुआ है। ये कहानी है पांडव भाइयों के वनवास की। पांचों पांडव भाई कौरवों के खिलाफ पासे के एक धोखेबाज खेल में अपनी सारी संपत्ति खो देते हैं। वर्षों की कठिनाइयों के बाद पांडव और उनकी पत्नी द्रौपदी कार्तिक अमावस्या की रात में अपने राज्य वापस लौट आए। उनकी प्रजा उनकी वापसी पर खुश होकर मिट्टी के दीपक जलाती है। दिवाली क्यों मनाते हैं? दिवाली दिवाली या दीपावली को रोशनी का त्योहार भी कहा जाता है। कई भारतीय संस्कृतियों के लिए दिवाली का त्योहार ही नए साल की शुरुआत का प्रतीक है। दिवाली बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है क्योंकि इसी दिन भगवान राम रावण को हराने के बाद चौदह साल का वनवास पूरा कर अयोध्या वापस लौटे थे। दिवाली पर लोग अपने घरों को साफ करते हैं, फूलों से सजाते हैं, रंगोली बनाते हैं, दिए जलाते हैं और पूरे घर को रोशनी से भर देते हैं। पड़ोसी, दोस्त, रिश्तेदार एक दूसरे से प्यार से मिलते हैं और उपहार एवं मिठाइयाँ लेते देते हैं। दिवाली उत्सव देवी लक्ष्मी की मुक्ति का भी प्रतीक है, जिन्हें राजा बलि ने कैद कर लिया था। भगवान विष्णु ने भेष बदलकर उन्हें राजा से बचाया, जिससे कई क्षेत्रों में दिवाली का हर्षोल्लास मनाया। दिवाली के पांच दिन। पहले दिन के उत्सव को धनतेरस कहा जाता है। ये दिन नई चीजें, खासकर सोना और चांदी खरीदने के लिए शुभ दिन माना जाता है। Home articles in Hindi, school life, event, Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for kids. यहाँ पढ़े दीपावली के शुभ अवसर पर दिवाली की प्रेरणादायक कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। इस साल दिवाली का त्योहार इकतीस अक्टूबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। गरिमा झा बाई गरिमा झा, अक्टूबर उनतीस दो हज़ार चौबीस, नौ बज के छत्तीस मिनट भारतीय मानक समय। Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story for kids in Hindi, Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। Diwali story in Hindi for students and kids. रोशनी का त्योहार दिवाली भारत का प्रमुख त्योहार है। ये भारत में सबसे ज़्यादा मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। दीपावली को दीपों का त्योहार भी कहा जाता है क्योंकि इसे घरों में दीपकों के साथ मनाया जाता है। दिवाली खुशियों और उत्साह का पर्व है। दिवाली परिवारों, दोस्तों और समुदायों को करीब लाती है। ये त्योहार हिंदू कैलेंडर के कार्तिक मास के अमावस्या दिन को मनाया जाता है और अक्टूबर से नवंबर के बीच आता है। दीपावली के पावन अवसर पर लोग धन, सुख और शांति की कामना करते हैं। कई भारतीय संस्कृतियों के लिए दिवाली का त्योहार ही नए साल की शुरुआत का प्रतीक है।
दिवाली बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है क्योंकि इसी दिन भगवान राम रावण को हराने के बाद चौदह साल का वनवास पूरा कर अयोध्या वापस लौटे थे। इस दिन अयोध्यावासियों ने अपने श्री राम के लौटने की खुशी में अपने घरों और पूरे शहर को दियों से सजाया था। Also read essay in Diwali in Hindi. Diwali पर लोग अपने घरों को साफ करते हैं, फूलों से सजाते हैं, रंगोली बनाते हैं, दिए जलाते हैं और पूरे घर को रोशनी से भर देते हैं। दिवाली की रात देवी लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। दीपावली के अवसर पर विद्यालयों में तरह तरह की प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। यहाँ हमने दीपावली की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए प्रदान की है, जिसे आप विद्यालयों में सुना सकते हैं। ये प्रेरणादायक कहानी माता पिता और शिक्षक भी बच्चों को सुना सकते हैं। दिवाली क्यों मनाते हैं? इसके पीछे क्या कहानी है? दिए जलाने से लेकर उपहारों के आदान प्रदान का महत्व क्या है? इन सवालों का जवाब बताए बच्चों को दिवाली की कहानी में। Pause, unmute, remaining time minus nine ratio thirty eight. Close play Unibots dot com. Learn English. Related stories. Lal Bahadur Shastri essay in Hindi. Lal Bahadur Shastri पर निबंध हिंदी में। Gandhi Jayanti speech in Hindi for school students. Gandhi Jayanti पर भाषण। 2024। गांधी जयंती पर नारे। Gandhi Jayanti slogans 2024 for school students. Diwali story in Hindi for kids. Deepawali की कहानी विद्यार्थियों और बच्चों के लिए। दिवाली का त्योहार। दिवाली एक हिंदू त्योहार है जिसे बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाया जाता है। दीपावली पाँच दिवसीय त्योहार है। दिवाली त्योहार के दौरान घरों को साफ किया जाता है और घर के हर कोने को दीपक, फूलों और रंगीन रंगोलियों से सजाया जाता है। लोग उपहारों का आदान प्रदान करते हैं और नए कपड़े पहनते हैं। दिवाली की रात यानी इस पूरे त्योहार के मुख्य शाम को लोग धन और समृद्धि के देवी देवता लक्ष्मी मान और भगवान गणेश की विशेष पूजा करते हैं। लोग घरों में रंगीन मिट्टी के दिए जलाते हैं, जो प्रकाश और आशा की विजय का संदेश देते हैं। दीपावली सिर्फ रोशनी का नहीं बल्कि आपसी प्रेम का त्योहार भी है। ये परिवारों को एक साथ लाती है, खुशियां फैलाती है। दिवाली की कहानी। दीपावली मनाने के पीछे कई कथन हैं। महाकाव्य रामायण के अनुसार रावण को हराने के बाद भगवान राम के अयोध्या लौटने के उपलक्ष्य में दिवाली मनाई जाती है। श्री राम को चौदह साल के लिए अयोध्या से उनके पिता राजा दशरथ द्वारा वनवास।